नमस्कार, मैं प्रिया बौद्ध, Prime News24 में आपका स्वागत है। राजस्थान की ANM एवं L.H.V लंबे समय से अपनी मांगों को लेकर प्रदर्शन कर ज्ञापन दे रही हैं, लेकिन बीजेपी सरकार ने अपने अहंकार को लेकर कभी भी इनकी मांगों को पूरा नहीं किया। अब सत्ता परिवर्तन हो चुकी है और कांग्रेस सरकार के एजेंडे में ये कहा भी गया था कि हम सभी संविदा कर्मियों को जल्द ही परमानेंट करेंगे। उस एजेंडे को ध्यान में रखते हुए राजस्थान राज्य ANM और L.H.V मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के नाम पर कलेक्टर महोदय को ज्ञापन देकर विभिन्न मांगों की जानकारी दी और मुख्यमंत्री से ये आशा भी जताई कि वर्तमान राज्य सरकार हमारी मांगों को बहुत ही जल्द पूरा करेगी। ज्ञापन देकर निम्न बिंदुओं की मांग की गई। 2013 एनआरएचएम में लगी सभी संविदा कर्मी ANM को स्थायी किया जाए एवं महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता का वेतन तृतीय श्रेणी शिक्षकों के बराबर किया जाए और लेवल 8 से 10 रखा जाए। वेतन कटौती वापस लेकर छठे विसंगतियों को दूर कर सातवें वेतन का पूर्ण लाभ दिया जाए। महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता से महिला दर्शिका एवं महिला दर्शिका से ब्लॉक हेल्थ सुपरवाइजर में प्रमोशन समयबद्ध किया जाए, जो कि पिछले कई वर्षों से लंबित पड़े हैं। समस्त संविदा एवं एनआरएचएम की लंबित भर्ती जल्द से जल्द पूर्ण कर नियमितकरण किया जाए तथा समान काम समान वेतन का नियम भी लागू किया जाए। जो महिला स्वास्थ्यकर्ता वर्तमान में पाँच वर्ष का सेवा काल पूर्ण कर चुकी हैं और जीएनएम कर रही हैं, उनको चिकित्सकों के समान नियम लागू दर से पूर्ण वेतन स्टाइल फंड हेतु दिया जाए एवं पंद्रह वर्ष का सेवा काल पूर्ण कर चुकी महिला स्वास्थ्यकर्ता को पूर्व के समान अनुभव के आधार पर नर्स ग्रेड द्वितीय में प्रमोशन दिया जाए। राजस्थान की भौगोलिक परिस्थितियों को देखते हुए स्वास्थ्य केंद्र का समय एक पारी नौ से तीन का समय दिया जाए व न्यू पेंशन योजना को समाप्त कर पुरानी पेंशन योजना में बदला जाए। 2017 की महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता भर्ती प्रक्रिया पूर्ण कर जल्दी से जल्दी सूची जारी की जाए। ANM के अंतर्गत समस्त महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता को स्थायी किया जाए। यह जानकारी प्रदेशाध्यक्ष संजीदा बानो ने दी। Prime News24 के लिए।